सलंक स्थिट जुटेंट हमने टैस्ट parfois करना है राइट करने हैं इसके बार लोगं quests जो तरी beggar इसके बाद की वर्ड मीनिक से, रीच, पहुंचना, डेजर्ट, सहरा, डीक्रीज, कम होना, क्लाइमेट, आगोहवा, एक्मोस्पेर, माहौल, सर्फेस, सता, बेरियर, रिक्रकावर्ट, सैल्दम, कभी कबार, सब कॉंटिनेंट, बरेशगीर, फेक्टर्स, अवामिल, यूजिली, आम तोर प कर, एल्टिट्यूट, बुलंदी, यह 12 वर्ड मीनिक है, अपने अच्छी तरह, यह लर्ण करने है, फिर राइट करने है, ताकि आपती इम्ला द्रूस्त हो, पीज के बाद है, शोर्ट कोस्टन, शोर्ट कोस्टन नमबर वन है, विच पार्ट ओप दा कंट्री, इस कैसी होती है, आंसर है, आपके पास, आपने अच्छी तरह, लर्ण करने अभी अच्छी तरह समझ लेनी है, इस पे हैं QS1, सब्सक्राइब क्लाइमेट फोरा रीजन एक लाके या खिते के लिए आप होगा कि क्या एहमियत होती है आंसर है क्लाइमेट इस एन इंपोर्टेंट फैक्टर क्लाइमेट आप होगा एक बहुत एहम अवामिल है बिकॉज इट है जाज ग्रेट इफेक्ट यूँकर यह बहुत मुतासिर होती है और फिपल्स लोगों की लाइव जिन्दगियों पर प्लांट पौदों पर क्रोप्स फचलों पर एंड ओन डा लैंड इन एक एरिया और इस समीन के लाके पर आप होगा बहुत मुतासिर होती ह है इसलिए अब होवाई एक बहुत एहम वामिल है जो लोगों की जिन्दगियों फढ़ों पर और फश्राओं पर बहुत मुतासिर होती है क्रेट क्रेट इफक्ट क्लोजने अफंदर के ख्रीब की जगा होती है उनका उनकी आप यह जगा पर कैसी होती है? प्लेसिस जगें डैट और क्लोस खुदासी वह जगें जो समंदर के क्रीब होती है यूजली आम तोर पर है टेम्परेश क्लाइमेट उनकी अभुवा बहुत ज्यादा होती है क्वेस्ट नम्पर ठीए गीव एक्जेंपल्स ओव यूजफुलनेस और वैदर फोर्कास्ट की गोने इस्तमाल बताने है वैदर फोर्कास्त क्या होता है और यह को इसकी कहां वहता हमहाइब नोम करता है धर लैदर फोर्कास्त वोम घर्मी से रेनी बारिश यह लोगों को मदद करता है व्यद्न पहुंचाता है वेदर फॉर्कास्ट इसके बाद है हमने एंसी क्यूज पढ़ने हैं इसके फोर एंसी क्यूज आपको दिए जाए जिसके चार उप्शन्स हैं फर्स्ट है सीन्द और बिलोची सान और डैस रो आउट दा यह सीन्द और बिलोची सान पूरा साल होते हैं ए इस रॉटिट बाइज जमीन स्राउंड होती है डैस से अप्षण है एक्पोस्फियर से बी ऑप्शन है पॉलूजिशन अलुद्की से सी ए क्लाइमेट आप्वोवा से जिब जमीन जो है यह एक्पोस्फियर आप्षेशन ए पर टिक लेना है एक्पासिर से मतासिर होती है अर्थी स्राउंडिट वाइं एट्मोस्फियर थर्ड है डैश और वेरी ड्राइप लेसी कौन सी जगे ज्यादा खुश्क होती हैं ए ओप्शन फोरेस्ट जंगलाथ बी ओप्शन माउंटेंस पहार सी ओप्शन डैजर्ट सहरा सी ओप्शन डैजर्ट सहरा जो हैं यह बहुत ड्राइप चैसे आपने सहरा पर टक करना है ब्लैघ में भी लिख सकते हैं डैश अर वैरी ड्राइप लेसी डेजर्ट the इसके बास हमने वर्क्पेस्स टार्ट करना था थे वर्क्पेस्स में इसकर ठीक अगें़ फी करेंब्स ऑगेंस प्रोड बॉच है और विए ही हुजे होगेumuz टीक कर देना है और पारीश् горम को ते पहला करते भी होगेस है यह थूद्स जादा फंडे होगे तूद्स फूर्स है । हपनी होगर मैं फिर है थंडी ह caution से जमीन की तरफ चलती है लीजिए टीख कर देना है आपने थंडी ह Indiana समुंधर से जमीन की तरफ चलती है दूसरा है टिक टइसरथ अर्वेरी ड्रायई ड्राइब इसी सहरा जो है यह खुश्क जगे होती है जी इसद कर देना क्यूंकि से author jose को साबनदोर् grilled गसिंस fautमद्र पास जो जगें वह ज्यादा जर्ण होती है इस यह यहांपे पर प्रोस है पाल्स टूल से यहां वें तुछ पैरी वेट क्लाइमेर पाकिसान की अब हो बाद वेट है गिली है नहीं पाकिसान की अब वह बाद वेट भी है ड्राइब भी है इसलिए यह क्रोस है यहां पे आपने यह क्रोस कर देना है अब हम सेकंड चप्टर फॉर स्टार्ट करेंगे अब हम chapter number 4 पढ़ेंगे chapter number 4 है landforms इसमें 12 word meaning है 2 short answer है और 4 long answer है और MCQ जे इसका word page नहीं है अब first हम start करते हैं word meaning से turn मूर्ना, barrier recovered, link राप्ता, coast साहिल, mountain पहार, streams नदियां, mighty बड़ा, course रास्ता, population अबादी, fast flowing तेजबहाओ, जोर्ज घाटी, canals नहरें यह word meaning है इसके बाद है second page short answer question number 1 है which is the capital city of Pakistan, Pakistan का दारुकलाफा कौन सा शेहर है answer है इस्लामाबाद, इस्लामाबाद पाकिसान का दारुकलाफा है second question है how many rivers are in Pakistan, Pakistan के कितने द्रियां है 5, Pakistan के 5 द्रियां है answer है 5 फिर इसके बाद है long answer, long answer है where does the river in dust starts, द्रियां सिन कहां से शुरू होता है answer है river in dust, द्रियां सिन starts, शुरू होता है from a lake, एक नदी से मांसूरावर, मांसूरावर, इन तिबद, तिबद में तिबद में एक मांसूरावर नदी है वहां से द्रियां सिन शुरू होता है Question number two is which area is the most populated? कौन सा एरिया ज्यादा मशूर है? Why? क्यूं? Answer is the most populated area is the industrial plane सिन्द के मिदान जो हैं वो ज्यादा मशूर है Because क्योंके this area is very fertile क्योंके ये एरिया बहुत ज्यादा जर्खेश है फसलों के लिहासे ये एरिया ज्यादा जर्खेश है इसलिए सिन्द के मिदान ज्यादा मशूर है Question number three is how are some areas of the country supplied with water? कंड मुलक के कुछ इलाकों को पानी किस तना सप्लाई किया जाता है Answer is canals नहरों के जर्ये carry the river water to many places नहरे जो हैं ये दर्याओं को पानी दूसरी जगा पर पहुंचाती है Question number four is how are valley formed? वादियां की सना बनती है या form होती है Answer है valleys are formed by the fast flowing rivers and glaciers valleys जो हैं वादियां बनती हैं तेज बहाओं द्रयाओं और glaciers के तेज बहाओं से वादियां बनती हैं ये आपके four long answer है इसके बाद है Select the right option MCQs हैं Two MCQs दिये गए हैं इसके तीन तीन options हैं जो सही है उस पर आपने circle कर लेना है या tick कर लेना है First है the second highest pass is the dash pass दूसरी बुलंद तरीन गुजरगा कौन सी है A option कराकरं B option خंजराब C option khayber पाकिसान की दूसरी बुलंद तरीन गुजरगा पास जो है वो है खंजराब खंजराब पे आपने circle कर लेना है Second है the hindu kash passes connect Pakistan with Hindu kash गुजरगा पास है जो पाकिसान को किस से मिलाती है Hindu kash गुजरगा पाकिसान को किस से जोड़ती है A option इंडिया B option चाइना C option अफगानिसान C option पे आपने circle कर लेना है अफगानिसान Hindu kash passes जो है यह पाकिसान को अफगानिसान के साथ मिलाती है यह आपके test number two के two chapter wise हो गए है जिनमें chapter three और four है यह आपने अच्छी तरह learn करना है और test देना है यह आपका test number two revise हो गया है अब में next lecture में आपसे मिलूंगी क्या लोब हूए भाड़ै कर दो